तो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका आज के इस वीडियो में, जहां मैं डिस्कस करूंगा आप सबके साथ बोथ ग्रुप्स की planning for the May 24 exams. अगर आप चैनल पे नए हैं, make sure you subscribe the channel, because आपको इस चैनल पे बहुत सारी प्यारी प्यारी बातें मिलने वाली हैं। मेरा नाम है Shubham Keswani. I secured all India rank 8 at CA final level, all India rank 29 at ca inter level. और इस वाले जो वीडियो होगी मैं उसमें आपके साथ पूरी गाइडेंस शेयर करूंगा किस तरह से आपने अपने CA final के मई 24 के बोथ ग्रुप्स को प्लान करके चलना है। वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि कई सारी ऐसी बातें होंगी जो आपके मन में चल रही होंगी, जो आपके मन में डाउट्स रहेंगे, और वो सारे मैं क्लैरिफाई करता जाऊंगा। And make sure you mark your attendance. आप वीडियो पे अपनी अटेंडेंस लगा दें वीडियो को लाइक करके। वीडियो पे लाइक टारगेट रखते हैं सर कितना, 200 लाइक्स का, और मुझे पूरा विश्वास है आप अचीव करवा देंगे। Let's begin with the video. सबसे पहले तो एक कोशिश रखनी है आपने मिनिमम 3 रिविजन्स करनी है। अब इन 3 रिविजन्स में आपने कब कौन सी रिवीजन में किस चीज पे फोकस करना है, कब मॉक टेस्ट देने हैं, सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। प्लस आपका सिंपल फॉर्मूला रहना चाहिए three is to two is to one, because यही जनरली लर्निंग कर्व रहता है। यानी सबसे पहले थ्री एक्स टाइम लगेगा, फिर टू एक्स टाइम लगेगा, एक्स टाइम लगेगा। तो सपोज मान लो आप अपनी जो प्रिपरेशन है 5 मंथ्स की या 4 मंथ्स की या फोर एंड हाफ मंथ की जो भी है, ये आप स्टार्ट करते हो लेट से फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को। अब आपकी स्टार्टिंग डेट कुछ भी हो सकती है, तो आपके पास मोटा माटी 136 डेज रहेंगे। मैं मान के चल रहा हूं 2024 इज अ लीप ईयर, ठीक है। तो जब 2024 लीप ईयर होगा तो हमारे पास 29 डेज होंगे फरवरी में, यस सर। तो थर्टीएथ ऑफ अप्रैल तक लगभग आप मान के चलो 136 दिन रहने वाले हैं। अब इस 136 दिन को मैंने three is to two is to one के रेशियो में बांट दिया, यानी फर्स्ट रिवीजन में 68 डेज, सेकंड रिवीजन में 34 डेज एंड थर्ड रिवीजन में लगभग आपके पास 17 डेज रहेंगे एंड आपका थर्टीएथ ऑफ अप्रैल कंप्लीट हो जाएगा। और मान के चल रहे हैं कि फर्स्ट ऑफ मई से एग्जाम शुरू होने वाले हैं। क्या ये पॉइंट क्लियर है? हाँ सर। तो सबसे पहले आ जाओ फर्स्ट रिवीजन में आपने किस फ्लो में चलना है। ये वही फ्लो है जो कहीं ना कहीं मैंने खुद फॉलो किया था and this is what I am also guiding you. सबसे पहले आप अपना एफआर स्टार्ट करो। एफआर के साथ बेस्ट पार्ट ये है, एफआर कोर्स दिखने में बड़ा है बट बहुत आसान है। तो जब आप एक बार एफआर के साथ स्टार्ट करोगे, टेक 15 डेज, कोई दिक्कत की बात नहीं है। 15 दिन आप एफआर को दे दो और इसके साथ आप शुरू हो जाओ। और 15 डेज में आपका फोकस ये रहेगा, जो भी आपके टीचर के नोट्स रहे हैं आप वो नोट्स को रिवाइज करो, फिर उन नोट्स से रिलेटेड जो जो क्वेश्चंस हैं उनको करते चलो। यानी 15 दिन के अंदर अंदर पूरा का पूरा आपने इस तरह से एफआर निपटाना है। फर्स्ट रिवीजन में कोशिश करना, चाहे एफआर हो या एएफएम, आप इसमें से ना थोड़ी थोड़ी क्वेश्चंस की ना मार्किंग कर लो। कौन कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो बहुत ही आसान है, जिनको दोबारा शायद देखने की जरूरत नहीं, उनको एक बार छोड़ देना। जो क्वेश्चंस आपको लगता है ना यार ये इंपॉर्टेंट है, उनको आर मार्क कर देना। आर का मतलब है रिव्यू, कहीं ना कहीं उनको आपने दोबारा देखना है। Is this point clear? Yes sir. तो 15 डेज आपने एफआर को देने हैं, 12 डेज आपने एएफएम को देने हैं। उसके बाद आपका ऑडिट आएगा, ऑडिट को भी आप 12 से 15 दिन दे सकते हो and then go ahead with DT and IDT. तो इस तरीके से पूरे फ्लो में आपने चलना है। अब इसमें एक बात और समझ के चलना सर, क्या सपोज आपने ये जो पांच या छह सब्जेक्ट है, ठीक है, पांच सब्जेक्ट्स है, इन पांच सब्जेक्ट्स में से किसी सब्जेक्ट की मान लो आपकी क्लासेस रहती हैं, या तो डीटी की क्लासेस रहती हैं, या ऑडिट की रहती हैं, या आईडीटी की रहती है, किसी की भी रहती हैं क्लासेस। तो सर क्या हमें क्लासेस पहले करनी है फिर हम प्रिपरेशन स्टार्ट करें या क्या करें? आप एफआर तो उठा ही लो, इसके साथ साथ आप कोशिश करो रोज सुबह या शाम जो भी आपका बेस्ट प्रोडक्टिव टाइम रहता है उस टाइम पे आप क्लास लगा लो। एक या दो क्लासेस आप उस सब्जेक्ट की लगा सकते हो जिसकी क्लासेस पेंडिंग है। ट्राई करना एक या दो से ज्यादा क्लासेस मत लगाओ ताकि आपका जो मेन सब्जेक्ट है एफआर ये कॉम्प्रोमाइज ना हो। This should be your strategy. And अगर ये क्लासेस लगाने के चक्कर में आपका एफआर एक या दो दिन ऊपर नीचे हो भी जाता है, ये चलता है, बिकॉज जिस सब्जेक्ट की आप क्लासेस लगा रहे हो वो फ्रेशली आपके दिमाग में रहेगा, तो उसका टाइम कहीं ना कहीं आप एफआर एएफएम को एलोकेट कर रहे हो। Is this point clear to all of you? Yes sir. अब सर एक बात बताओ, हमें क्या-क्या चीजें ध्यान रखनी है जब हम फर्स्ट टाइम रिवीजन कर रहे हैं? सबसे पहले तो don't expect too much from yourself. आपने जो क्लासेस करी होंगी सपोज एफआर की, एएफएम की, ऑडिट की, हो सकता है आपने फर्स्ट या सेकंड ईयर ऑफ आर्टिकलशिप में करी हो। हाँ सर, तो कई सारी चीजें ऐसी होंगी जो उस टाइम पे तो बहुत अच्छे से दिमाग में चली गई, बहुत अच्छे से समझ आ गई, बट अब आप ना वो सब चीजें भूल गए हो। और मैं एक बात बताऊं, भूल नहीं गए हो, आपको ऐसा लग रहा है कि आप भूल गए हो। तो जब आप अपने नोट्स दोबारा उठाओगे, ठीक है, स्टार्टिंग में हो सकता है चीजें ऐसा लगे यार ये तो मैंने कभी पढ़ी ही नहीं थी, ये तो मैं पहली बार देख रहा हूं। Just make sure you calm down your mind and tell all is well, all is well, मुझे सारी चीजें धीरे धीरे याद आती जाएंगी। देखो अगर आपको सारी चीजें याद होती, अगर मैं ये एक्सपेक्ट रखता कि आपको सारी चीजें आती हैं, क्या मैं आपको पंद्रह दिन देता? नहीं सर। क्या मैं आपको बारह दिन देता? नहीं। जस्ट आई एक्सपेक्ट कि आपको ना चीजें उतने अच्छे से याद नहीं है, आपको चीजें के साथ कंफर्ट होने में टाइम लगेगा। That's why I have given you fifteen days. मतलब पहली बार क्लास करने में हो सकता है आपने चार महीने लगाए हो, अब उस चार महीने की चीज को समझने के लिए कम से कम पंद्रह दिन का पेशेंस तो देना पड़ेगा। यस सर, पंद्रह दिन का पेशेंस देना पड़ेगा। तो make sure you don't expect too much from yourself, but you also don't under deliver. आपको पूरा का पूरा अपना बेस्ट तो देना ही पड़ेगा, ठीक है। जो भी आपके पास नोट्स रहेंगे, जो भी आपके फैकल्टीज की रिवीजन वीडियोस रहेंगी, उनका आपने भरपूर फायदा उठाना है। ये दो चीजें वो हैं जो आपकी यादाश्त वापस लाने में काम करेंगी, ठीक है। तो नोट्स हो गए, रिवीजन वीडियोस हो गई, वो फर्स्ट रिवीजन में आपने इनका भरपूर फायदा उठाना है। एंड इससे आपकी कहीं ना कहीं वो जो स्पीड है ना टू रिकॉल द कॉन्सेप्ट्स वो बढ़ जाएगी। जब आपने एक बार नोट्स रिवाइज कर लिए, रिवीजन वीडियोस देख ली, फिर आप क्या करोगे, उसको सेल्फ करोगे, उसी चीज को आप वापस दोबारा खुद करोगे, ठीक है, साथ साथ प्लस क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके चलना। क्या हमको फर्स्ट रिवीजन में क्वालिटी पे फोकस करना होता है या सिर्फ चीज को ऊपर ऊपर से करना होता है? क्वालिटी पे फोकस करना होता है। जब आप फर्स्ट रिवीजन में क्वालिटी ऊपर लेके जाओगे, जितनी ज्यादा फर्स्ट रिवीजन में क्वालिटी ऊपर लेके जाओगे उतनी कंफर्टिंग आपकी आगे की रिवीजन्स बनेगी, ये बात ध्यान रखना।
मैं आपको पहले से ही बता रहा हूं, कई बच्चे सेकंड या थर्ड रिवीजन में ना रिग्रेट करते हैं, यार हमने पहली रिवीजन में तमीज से पढ़ाई नहीं करी। मैं आपको पहले ही बता रहा हूं, फर्स्ट रिवीजन में ही पूरी बेहतरीन पढ़ाई कर लेना। क्लियर है पॉइंट? हाँ सर। उसके बाद सर हमें फोकस करना है क्वालिटी पे, तो इसका मतलब ये है, तो जब ऐसे सब्जेक्ट्स आते हैं, एफ आर हो गया, ए एफ एम हो गया, डी टी हो गया, आई डी टी हो गया, जितना ज्यादा हो सके practice the numericals, so that आप यहां पे कहीं ना कहीं मैंने क्या बताया था, फिल्टरिंग का प्रोसेस बिगिन कर सको। एक बार आप फिल्टरिंग का प्रोसेस बिगिन कर सको, आपको पता चल सके कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपको नेक्स्ट रिवीजन्स में भी देखने हैं। जब मैं बात करता हूं ऑडिट की, क्या हमको पहली रिवीजन से चीजें याद रख करनी शुरू करनी है? हाँ, पहली रिवीजन से चीजें याद करनी शुरू करनी है। तो again you need to focus on learning and recalling. Again मैं ऑडिट में आपको जो पूरी गाइडेंस वीडियो है, how to begin with audit, कैसे 15 दिन में पूरा ऑडिट करना है, अगर आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो do let me know in comments, मैं जल्दी आपके साथ वो भी शेयर करूंगा। चैप्टर बाय चैप्टर किस Strategy के साथ आपने आगे बढ़ना है वो भी मैं पूरा डिटेल में आपको बताऊंगा। Is this point clear? Yes sir. तो इस तरीके से आपने चलना है। एक बात तो सर समझ आ गई क्या, कि हमको पहली रिवीजन से ही क्वालिटी मेंटेन करनी है ताकि आगे की रिवीजन आसान हो सके। क्लियर है? क्लियर है सर। अब आती है सर सेकंड रिवीजन, जिसमें अराउंड आपको 34 डेज मिले हैं। 34 डेज का बेस्ट पार्ट ये है, ऑलमोस्ट मैंने इवनली सबको डेज दिए हैं, एंड जो आईडीटी है उसको एक दिन कम दिया है सर। क्यों? कहीं कहीं ना कहीं आईडीटी आसान रहता है, ठीक है। तो चाहे आईडीटी हो या एएफएम, दोनों में से डिसाइड कर लेना किसको आपको 6 दिन देने हैं। अब सर सेकंड रिवीजन में क्या बातें याद रखनी है? Again don't expect too much. कई बच्चे सोचते हैं फर्स्ट रिवीजन हमारी हो गई तो सेकंड रिवीजन में दोबारा सारी बातें फट धड़ाम से याद आ जाएंगी। ऐसा तो नहीं होता, ऐसा नहीं होगा। Again don't expect too much from yourself, but yes अपने को यह मान के चलना है बैक ऑफ द माइंड चीजें रजिस्टर्ड है। तो पिछली बार भले 15 दिन लगे थे, इस बार 7 दिन में हो जाएगा। क्या ये बात से आप एग्री करते हो? हाँ सर। दूसरी चीज, इस बार आपका जो फोकस है वो रिवीजन वीडियोस इन सब पे नहीं होना चाहिए। एज मच एज पॉसिबल आप सेल्फ करो, focus on the self recalling as much as possible. Still अगर आपको लगता है कोई ऐसा टॉपिक है जो आपका वीक चल रहा है, उसमें आप रिवीजन की एक बार असिस्टेंस ले सकते हो। बट क्या रिवीजन की असिस्टेंस लेने के बाद उस टॉपिक को छोड़ना है? मैंने कहा नहीं, उसके बाद उसको वापस आपने सेल्फ करके चलना है। जितना सेल्फ करोगे उतना आपका माइंड स्ट्रांग बनेगा, उतना आपको चीजें अच्छे से लॉन्गर टाइम तक याद रहेंगी। क्लियर है? क्लियर है sir. Here also you need to focus on the quality. जितने भी आपके पिछली रिवीजन के मार्क्ड न्यूमेरिकल्स हैं उनको अच्छे से प्रैक्टिस करो। एक दो न्यूमेरिकल और उठा लो जो आपने मार्क नहीं कर रखा था, ये देखने के लिए कि क्या वो मुश्किल है, क्या वो आपसे हो रहा है। Got it sir. Again वो जो थ्योरी आपने याद कर रखी है उसको वापस लर्न एंड रिकॉल करना है। जैसे हमने लिंकिंग कर रखी है उसी लिंकिंग को वापस रिवाइज करो, रिकॉल करो। देखो जितनी बार रिकॉल करोगे, जितनी बार रिवाइज करोगे, उतना ज्यादा आप उस चीज के साथ कंफर्टेबल होते जाओगे। इस बार आप थोड़ा फास्टर वे में कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, जब फर्स्ट टाइम आप ऑडिट रिवाइज कर रहे हो 12 से 15 दिन में, तो आप थोड़ा कॉन्सेप्चुअली आगे बढ़ोगे। पहले कॉन्सेप्ट्स पे फोकस करोगे, फिर चीजों की लिंकिंग पे फोकस करोगे, फिर रिकॉल करोगे, ऐसे हौले हौले जाओगे। बट इस बार आपका more focus should be on recalling, यानी जो भी कीवर्ड्स है, जो भी की पॉइंट्स है, जो भी मेमोरी ट्रिक्स है, उनको रिकॉल करो। जहां पे कोई चीज याद नहीं आ रही है, जहां कोई चीज समझ नहीं आ रही, मेरा डाउट सपोर्ट नंबर आपके पास हमेशा रहता है एज अ स्टूडेंट, आप मुझे कभी भी कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। So here the more focus should be on the points than the concepts. Clear है point? Yes sir. And last point is give your first mock. जो आपका, जो आपका क्या है सेकंड रिवीजन रहेगी, इसी में आपने अपना फर्स्ट मॉक देके चलना है। आपने अपना फर्स्ट मॉक फर्स्ट रिवीजन में नहीं देना, अपना फर्स्ट मॉक सेकंड रिवीजन में देना है, बिकॉज फर्स्ट रिवीजन में you just become familiar with the subject. आप बस एक सब्जेक्ट के साथ ना एक फेमिलियरिटी बनाते हो, आप उसके साथ रूबरू होते हो, कंफर्टेबल होते हो। But after your second revision you are confident enough कि कम से कम आप उस सब्जेक्ट में आप 50 प्लस 60 प्लस स्कोर कर पाओगे। And this is the best time to give a mock. Third revision as it is रहेगी 17 days, 15 days for FR, 3 3 3 3 3 days for all the other subjects, and इसके बाद आपका थर्टीएथ ऑफ अप्रैल आ जाएगा और आप अपने एग्जाम के लिए रेडी हो जाओगे। क्या ये पूरा का पूरा Planner क्लियर है? हाँ सर। अब कई बच्चों के मन में सवाल, सर इसका क्या करें, आईबीएस का क्या करें, इंटीग्रेटेड बिजनेस सॉल्यूशन का क्या करें? तो मेरी बात समझना, 5 पेपर तो आपके सॉर्टेड है, यस और नो? Yes sir. बात बची सिर्फ 2 पेपर की। देखो 5 पेपर भी आपको पास तो करवा देंगे और हो सकता है 60 प्लस भी दिलवा दें, अनटिल एंड अनलेस लॉ और कॉस्टिंग की वेटेज बहुत ज्यादा बढ़ा दे इंस्टीट्यूट। क्या ये बात क्लियर है? हाँ सर। तो पहले आपने क्या करना है, लॉ उठाना है। कोशिश करो रोज आपने 1 से 2 घंटा लॉ को देके चलना है सबसे पहले, और लॉ कंप्लीट करना है अच्छे से विद प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि ओपन बुक एग्जाम है। तो अगर आपको अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर होगी तो आप आराम से इसको सॉल्व कर पाओगे क्वेश्चंस को, जो भी आईसीएआई पूछता है। यस सर, प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग के साथ आपने सबसे पहले अपना लॉ कंप्लीट करना है। फिर आप कॉस्टिंग उठाओगे, फिर कॉस्टिंग को अंडरस्टैंडिंग के साथ कंप्लीट करना है। So I will just suggest focus on your 5 paper first. पहले अपने 5 पेपर्स को अच्छे से सिक्योर कर लो और साथ-साथ लॉ और कॉस्टिंग एक एक करके, पहले लॉ फिर कॉस्टिंग, रोज दोनों को एक एक दो दो घंटे देके चलो एंड ट्रस्ट मी हौले हौले टाइम के साथ सारी चीजें हो जाएँगी। एंड अपने आप को ना बस एक बात बोलनी है, सर क्या सब बढ़िया हो जाएगा। Let me tell you, no one is perfect from the day one. कोई भी इंसान डे वन पे परफेक्ट नहीं होता। जैसे जैसे समय बीतता है, जैसे जैसे वो हार्डवर्क करता है, जैसे जैसे वो एफर्ट्स डालता है, सब कुछ एकदम बढ़िया होता जाता है। तो मैंने आपको ना एक ये Planner दे दिया है। मैंने भी कुछ इसी तरह अपने CA final की प्लानिंग करी थी, क्योंकि ऐसा लगता है ना हमारे सामने 4 महीने हैं, 5 महीने हैं, किस तरह से हमें अपना टाइम यूटिलाइज करना है, क्योंकि एक एक दिन की वैल्यू कैसे बनती है वो इससे आपको पता चलेगा। जब आप अपने एफआर के पूरे सिलेबस को 15 दिन में बांटोगे ना, you will realise the value of every single day. तो फिर आप उसको, पहले मैंने आपको ओवरऑल मंथली प्लानिंग दे दी, डे वाइज प्लानिंग आपने करनी है। डे वाइज प्लानिंग जैसे आप करने बैठोगे यू विल रियलाइज कि टारगेट्स अचीव हो रहे हैं। फिर जैसे जैसे टारगेट्स अचीव होंगे आप मोटिवेटेड फील करोगे और आगे बढ़ते जाओगे। अभी इसमें आपको कोई भी डाउट्स रहे, कुछ भी चीजें रहे, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो do give it a like and yes, stay connected, stay subscribe to the channel for more such videos. And याद रखना, एफआर हो, एएफएम हो या ऑडिट हो या कोई भी सब्जेक्ट हो, खुशी से पढ़ेंगे, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी हम आगे बढ़ेंगे। ऑल द बेस्ट, लगे रहो। ऑडिट अगर अभी तक आपने नहीं किया तो ऑडिट के fast track batches and regular batches, new recordings are available on bbvirtuals.com, तो आप वहां पे भी इनरोल कर सकते हो। लगे रहो।